प्रश्न, तुम्हारी काली टी शर्ट कहाँ गई और ये कॉलेज के स्पोर्ट्स डे जैसी केसरी टी शर्ट पहन के तुम क्या साबित करना चाहते हो? तो मित्रों, जैसे कॉलेज में स्पोर्ट्स डे होता है और उस दिन जल्दी से दौड़ के हमको रेस ख़त्म करनी होती है, उसी तरह सितंबर महीने में क्या Current Affairs हुए थे उसको जल्दी से समझ लेते हैं। अब ये वाली चीज़ की पूरी PDF फाइल है वो आप Unacademy की वेबसाइट से फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। इंग्लिश में भी अवेलेबल है और हिंदी में भी आज शाम तक PDF फाइल अपलोड हो जाएगी। लिंक ये ऊपर भी दिया है, इधर Unacademy dot com slash content और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी होगा, देख लेना। तो स्पोर्ट्स की तरह तेज़ी से दौड़ेंगे यहाँ पर, तो मैं ये हर एक चीज़ आपको पढ़ाने नहीं बैठूंगा, जो चीज़ आप खुद समझ सकते हैं ऐसी आसान चीज़ वो देख लेना आराम से PDF में। मैं आपको एक ओवरव्यू देता हूँ ताकि आप जब उसे पढ़ रहे हैं तो आपको याद रहे, अच्छा ये ऐसा कुछ आउटलाइन था पूरी चीज़ का। तो सबसे पहली और सबसे बड़ी Current Affairs की समाचार क्या रही थी? Samarkand declaration and Shanghai cooperation organisation. देखिए, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ की लेटेस्ट समिट उज्बेकिस्तान के समरकंद में हुई थी। उसका आउटकम आया समरकंद डेक्लरेशन। समरकंद डेक्लरेशन क्या कहता है कि देशों के बीच जो आपस में लड़ाई चल रही है तो मारामारी और वॉर के ज़रिए नहीं, लेकिन प्यार मोहब्बत से, शांति से, चर्चा से उसको निपटाया जाए। तो commitment to peaceful settlement through dialogue and consultation, that is the idea. तो समरकंद डेक्लरेशन किसके बारे में? मैरीटाइम सिक्योरिटी या फिर anti narcotic operation, climate change. तो एमसीक्यू आप समझते हैं ऐसा आता है तो हमको अब जवाब पता है, पीसफुल सेटलमेंट थ्रू डायलॉग। इसके अलावा भारत ने ये समरकंद समिट के अंदर कहा full right to transit for infrastructure. वो ऐसी बात, हम अगर तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान कहीं से ऑयल गैस की पाइपलाइन बिछा रहे हैं और बीच में ये अफगानिस्तान पाकिस्तान टांग अड़ाएं और कि हमको इसका पैसा चाहिए या हमारे आतंकवादी इसको डैमेज करे तो हमारी जिम्मेदारी नहीं, ऐसा सब नहीं होना चाहिए। तभी सप्लाई चेन मजबूत हो सकती है कोरोना के बाद। फूड सिक्योरिटी की बात भारत ने पुरजोर से उठाई, क्योंकि आप जानते हैं ये रशिया यूक्रेन क्राइसिस के बाद गेहूं, चावल, हर चीज़ की तंगी हो रही है विश्व बाजार में। तो मिलेट को प्रमोट किया, मिलेट मतलब ज्वार बाजरा वगैरह। और साथ ही साथ आप जानते हैं कि 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में मनाया जाएगा और भारत ने भी अपने लेटेस्ट Budget 2022 में भी इन चीज़ों को प्रमोट करने की बात की थी। तो ये हमारे लिए भी फ़ायदेमंद और पूरी दुनिया के लिए कि हम वो जो भी मिलेट सप्लाई करें, फूड सिक्योरिटी, न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी वगैरह। अब इसके अलावा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बाकी जो जो थियरी है कि इसमें कितने मेंबर होते हैं, कौन से ऑब्जर्वर स्टेट हैं वगैरह। और मैंने आपको ये समरकंद के जो आउटकम बताए उसमें और भी हैं कि ट्रेडिशनल मेडिसिन जैसे आयुर्वेद का सेंटर बनाएंगे, कल्चर का कोऑपरेट का, ये सब मैं नहीं पढ़ा क्योंकि ये अगेन टी शर्ट देख लो, रेस चल रही है। तो ये सब आप पढ़ लेना, आसान है, 20 मिनट इसको पढ़ के ख़त्म करो, 40 मिनट मुझे वीडियो नहीं खींचना।
अब इसी मीटिंग के अंदर शी जिनपिंग जो चाइना के प्रेसिडेंट है, उन्होंने कहा कलर रेवोल्यूशन के बारे में। कलर रेवोल्यूशन मतलब जैसे ऑरेंज रेवोल्यूशन हुआ मेरे ख्याल से यूक्रेन में, कि जहाँ सत्ता गिरा दी जाती है, तानाशाह को हटाया जाता है, तो शायद शी जिनपिंग को डर लगता है कि ये अमेरिका भी ऐसा कुछ चाइना के अंदर नहीं करवा दे या ताइवान के अंदर नहीं करवा दे। तो ये सब जो फॉरेन पावर्स ऐसा डिस्टेबिलाईजेशन करते हैं, इसके खिलाफ हम मतलब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को कोऑपरेट करने की ज़रूरत है। This is one thing. अब इसके अलावा मित्रों ऐसी जो जो चीज़ें होती है थोड़ा और एनालिटिकल आपको तैयार करना चाहिए for the purpose of mains and interview. UPSC की mains एग्जाम अभी अभी ख़त्म हुई, मेरे ख्याल से 16 सितंबर से थी, और उसमें भी Unacademy पर हमने पूरी यूट्यूब सीरीज़ चलाई है, निबंध से लेके mains पेपर 1 2 3 4 और चुनिंदा ऑप्शनल सब्जेक्ट, सबके डिटेल आंसर मतलब एनालिसिस नहीं आंसर के साथ, पावर पॉइंट के साथ वो चर्चा की है, वो भी आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन में सब है। और उसमें भी there are power point, power point के साथ चर्चा की है, जैसे निबंध का पेपर है तो एवरीथिंग ये जो जो पूछा गया था जिसके मॉडल आंसर हो सकते हैं, सब आउटलाइन फिलोसॉफिकल निबंध भी कैसे कर सकते थे, एवरीथिंग वाज कवर्ड, तो उसका आप फ़ायदा उठाइए। और उन्हीं सब के चक्कर में मैं फंस गया था, तो ये जो सितंबर का वीडियो आज 12 अक्टूबर को क्यों बना रहे हो, क्योंकि वो सब के चलते बाकी मेरे प्रोजेक्ट थोड़े डिले हो गए थे, because I was busy there for a week और सो। खैर अभी नेक्स्ट स्टेज आएगा इंटरव्यू, तो जो जो लोगों ने mains एग्जाम दी है वो सब लोग फ्री में रजिस्टर कर सकते हैं। लास्ट माइल जो कि Unacademy का इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है, उसका फ़ायदा उठाइए। पिछले 2 साल में बहुत सारे बच्चों को इससे फ़ायदा हुआ है, ऑलमोस्ट लाइक 170 से ज़्यादा सिलेक्शन भी, so take benefit of that. आगे बढ़ते हैं। अब इसके अलावा ये डायस्पोरा और उसको क्या प्रॉब्लम है और वो सब जनरल चीज़ें वो आप पढ़ के समझ सकते हैं। फिर कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट, मतलब कोर्ट की अवमानना, वो कपिल सिब्बल ने कुछ कहा था और उस पर कोर्ट की अवमानना का मुकदमा चले कि नहीं, और अटॉर्नी जनरल ने कहा नहीं करना चाहिए वगैरह, सिंपल सी चीज़ें पढ़ के ख़त्म कर सकते हैं। आगे बढ़ो। उसके बाद ये फार्मा प्राइसिंग वगैरह ठीक है, that is also self explanatory. Chief justice का अपॉइंटमेंट और उसमें कॉलेजियम सिस्टम, अब वो जिनको नहीं पता है, जो नई नई तैयारी कर रहे हैं वो पढ़ना चाहिए, बाकी सब लोगों को तो पता ही होगा। फिर ये SC quota for Dalit Muslims and Christian, वो मामला ऐसा है कि ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर के हिसाब से हिंदू, सिख और बौद्ध धर्म में जो शेड्यूल कास्ट है उनको रिजर्वेशन का लाभ मिले, लेकिन ये बाकी जो धर्म है उसमें अगर कोई धर्म परिवर्तन, रिलीजियस कन्वर्ज, कन्वर्जेश, कन्वर्जन करता है तो उसको वो लाभ नहीं मिलता। तो सरकार ने एक former chief justice of India K G Balakrishnan की कमेटी बनाई है, 2 साल में रिपोर्ट देगी। उसका बेसिक यहाँ पर कुछ दिया है वो आराम से पढ़ देना, सेल्फ, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। उसी तरह ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन, आप जानते हैं कि हंड्रेड एंड थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के जरिए ten percent quota for economically weaker section, आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग, उसको दिया गया। लेकिन कुछ लोगों ने कुछ पी I L की कि नहीं ये कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सही नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट ये पूछ रहा है अच्छा तो इनको रिजर्वेशन नहीं दे के आप अफर्मेटिव एक्शन मतलब स्कॉलरशिप वगैरह दे दो, फी माफी दे दो, तो क्या काम नहीं हो सकता, वो पूरा चल रहा है। अब इसकी थोड़ी आउटलाइन दी है, बाकी फाइनल जजमेंट आएगा तो हम देखेंगे। So this is also done. अब ऐसी छोटी छोटी चीज़ें अगेन आप मैं पूरा नहीं पढ़ा रहा हूँ, वो, अ, आप पढ़ लो आराम से, पीडीएफ में है। उसी तरह छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशन के साथ हमारे जो मीटिंग हुए, अब जैसे सीलैक यानी कि community of Latin American and Caribbean states वगैरह। अब ये क्या काम का है, खुद में इतना काम का नहीं, लेकिन एक आध बार UPSC के CDS एग्जाम में कुछ पूछा था कि अच्छा ये वाले जो ग्रुपिंग है उसमें कितने लोग हैं या कौन से मेंबर हैं। और इवन इस बार मेरे ख्याल से ऑर्गेनाइजेशन ऑफ तुर्किक स्टेट ऐसा दो हज़ार बाईस की प्रीलिम में पूछा था, उसमें कौन से मेंबर है, तो थोड़ा सुना होना चाहिए, देखा होना चाहिए, अच्छा सीलैक के अंदर ये सारे देश है, वो आप आराम से देख लेना। उसी तरह भारत और बांग्लादेश की ज्वाइंट, अ, रिवर कमीशन की मुलाकात हुई, पानी का बंटवारा उसकी बात होगी, तो उसमें मेरे ख्याल से फैनी रिवर और कुशियारी, कुशियारा रिवर और फैनी रिवर, ये दोनों के बंटवारे की कुछ बातें हुई। तो वो रिवर कहाँ से आती है, कहाँ जाती है, वो सब भी यहाँ पर नक्शे में दिया है, वो आप आराम से देख लेना, ये सब नक्शा इधर दिया है। Eastern economic forum, eastern economic forum क्या है, वो रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने बनाई है और वहाँ पर सब एक्सपर्ट और एशिया पैसिफिक के मित्र देश के साथ वो मुलाकात करते हैं। तो भारत के प्राइम मिनिस्टर ने भी वीडियो कॉन्फ्रेंस में कुछ दो बातें कही थी, उससे क्या अपने को वहाँ लेना देना है, यहाँ पर सब लिखा है कि भारत को इसमें क्या मतलब इंटरेस्ट है। तो एक तो ये रशिया में जो ऑयल गैस रिसोर्सेज हैं, अपनी ओ एन जी सी कंपनी उसके सखालिन, ऐसा रशिया में कोई ऑयल गैस रिजर्व है, वहाँ पर ट्वेंटी परसेंट अपनी ओनरशिप है। व्लादिवोस्टोक और चेन्नई के बीच मैरीटाइम रूट हमको बनाना है और वो सबसे अपना जो भी ट्रेड रिलेशनशिप बेहतर हो सके, that is the idea. उसके बाद बांग्लादेश के पीएम भारत में आए थे, उनके साथ भी हमारी चर्चा हुई, या Bangladesh PM visit to India. अब ये पूरी चीज़ वो दिया है, उसमें भी वही सब बातें होगी कि ये तुम्हारे जो भी जज हैं उनको हम ट्रेनिंग देंगे, तुम्हारे रेलवे इंजीनियर को हम ट्रेनिंग देंगे, तुम्हारे साथ कुछ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन करेंगे वगैरह। सेल्फ एक्सप्लेनेटरी थिंग पढ़ लेना आराम से, बहुत आसान है। फिर India, अ, Japan two plus two dialogue, तो टू प्लस टू डायलॉग क्या होता है, जस्ट अ मिनट, मैं तो मैंने इसकी पावर पॉइंट नहीं बनाई क्योंकि पावर पॉइंट बनाने के चक्कर में ओवर टाइम चला जाता है और फिर कोई वीडियो टाइम पे अपलोड ही नहीं हो पाता। तो ये आप आराम से सीधा पीडीएफ ही देख लेना, इसलिए मैं पीडीएफ ही दिखा रहा हूँ कि वो पढ़ो तो आपको पता चले अच्छा ये ऐसे कोई बात हुई थी। तो जो टू प्लस टू टॉक का मतलब क्या है? टू प्लस टू टॉक का मतलब है कि दो देश के डिफेंस मिनिस्टर और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, रक्षा मंत्री और विदेशी मामलों के मंत्री आपस में चर्चा करें। तो ऐसा भारत के अलग अलग देशों के साथ टू प्लस टू रिलेशन है, अमेरिका के साथ, ऑस्ट्रेलिया, जापान, रशिया के साथ। और इसमें भारत की इनके साथ मीटिंग हुई तो जानने लायक चीज़ें क्या है? तो एक तो देखिए, वैसे तो बहुत आसान चीज़ है, बोल बच्चन ही करना है हमको कि इंडिया और जापान दोनों की कॉमन विजन क्या है। हमको मल्टीपोलर चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि अमेरिका और चाइना ऐसा दो, या अमेरिका और रशिया ऐसा दो गुटों में बटा हुआ दुनिया हमको नहीं चाहिए। फ्री ओपन इंक्लूसिव चाहिए, rule of law, human right, मतलब वो चीन को सुना रहे तुम्हारा जिनजियांग प्रांत में उइगुर मुस्लिम की तुम जो अत्याचार कर रहे हो। फिर भारत के अंदर बड़ा सा मार्केट है, जापानीज़ कंपनी वहाँ पर बुलेट ट्रेन इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह में इन्वेस्ट करने की रुचि रखते हैं। साथ ही साथ कुछ चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस में कौन कौन से चैलेंज हैं? एक है ट्रेड पोटेंशियल। जितना व्यापार हमारे दो देश के बीच हो सकता है वो हम कर नहीं पाते। उसका एक कारण ये कि जापानीज़ लोग जो भी खरीदते हैं तो उसमें जापानीज़ मैनुअल, वो मोबाइल भी खरीदे तो उसमें यूआई सिस्टम जापानीज़ होनी चाहिए, उनको एडवर्टाइजमेंट, कलर कॉम्बिनेशन वो अलग किस्म का सब होता है। तो हमें रिसर्च डेवलपमेंट करना होगा तभी हमारी चीज़ें वहाँ पर बिकेंगी। फिर डाइवर्जिंग इंटरेस्ट, अब जैसे कि आरसीईपी अग्रीमेंट याद करो, regional comprehensive partnership agreement RCEP, तो इंडिया ने साइन नहीं किया, उस तरफ बाकी देश साइन कर रहे हैं, तो वो भी एक चुनौती है। फिर क्वाड और ब्रिक्स के बीच बैलेंस करना, क्वाड समूह और एक तरफ वो सब अमेरिका सेंट्रिक है और साथ ही साथ हम लोग ब्रिक्स समूह के भी मेंबर, ब्रिक के अंदर अब जानते हैं Brazil, Russia, India, China, South Africa, तो चाइना तो स्वाभाविक है दोनों जगह हम बैठेंगे तो बैलेंस करना मुश्किल। कुछ ऐसी चीज़ें जो अमेरिका को पसंद है चाइना को पसंद नहीं, कुछ ऐसा जो चाइना हमें उनके साथ बैठना होता है जैसे क्लाइमेट चेंज वगैरह के बारे में, तो वो सब चीज़ों में कभी कभी दिक्कत आती है। उसके बाद एक और बड़ी चीज़ थी अब्राहम एकॉर्ड्स। अब्राहम एकॉर्ड्स असल में 2020 में साइन हुए थे। इजराइल, याद रखना है, इजराइल, यूनाइटेड अरब अमीरात, यूएई और बहरीन, तीन देशों के बीच साइन हुए थे। अमेरिका ने ये डोनाल्ड ट्रंप ने बीच में वो मध्यस्थता करके बड़ा भाई बन के वो करवाया था। ये अब्राहम एकॉर्ड्स के अंदर की आपस में डिप्लोमेटिक रिलेशन, कूटनीतिक रिश्ते हम बेहतर करेंगे, और इसको दो साल पूरे हुए। प्रश्न इसमें अपने को क्या फ़र्क है, मतलब इंडिया को क्या फ़र्क है? आप जानते हैं ये तीनों देश आपस में इनकी लड़ाई चलती रहे तो हमारे लिए बैलेंसिंग एक्ट मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमारी कुछ डायस्पोरा यूएई में भी होगी, बहरीन में भी होगी, इसराइल में भी होगी, तो अगर युद्ध छिड़ गया तो हमारे लिए उन सबको रेस्क्यू करना मुश्किल। हमें डिफेंस और टेक्नोलॉजी के लिए इसराइल के साथ रिश्ते अच्छे रखने होते हैं, और हमें ये ट्रेड बाकी सब चीज़ें जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, चाय, मेडिसिन वगैरह जो यूएई में जाते हैं और वहाँ से बाकी अफ्रीका और ये दूसरे देशों में री एक्सपोर्ट होते हैं, तो उनके साथ भी अच्छे रिश्ते रखना ज़रूरी है। तो ये सब आपस में प्यार मोहब्बत से रहे तो इंडिया का फ़ायदा है, वरना सबको डिप्लोमेटिकली हैंडल करना हमारे लिए मुश्किल होता है। That is the gist of it. फिर आगे यूएन हाई सीज ट्रीटी, वो ऐसा कहता है कि कोई भी देश का जो 200 नॉटिकल माइल के बियॉन्ड वाला एरिया है वो खुले समंदर के अंदर मछली पकड़ना है, पॉलीमेटालिक नॉड्यूल एक्सट्रैक्ट करने हैं, कुछ ओशनिक माइनिंग करना है, तो उस पर किसका कितना अधिकार होगा। अब उसकी ट्रीटी वो बनाना चाहते हैं बट it failed. चर्चा में सब लोगों में आपसी सहमति नहीं बन पाई। उसकी लंबी लंबी यहाँ पर कहानी है, वो आप आराम से पढ़ लेना, आसान है। फिर चीज़ है ईरान, ईरान और भारत के रिश्तों के बारे में कुछ मुद्दे, वो इनके लिए जो नई नई तैयारी कर रहे हैं और उनको सब नहीं पता, तो टेक बेनिफिट ऑफ it कि क्या क्या चल रहा है। उसके बाद अलग अलग स्कीम्स वगैरह, देखिए मैं आपको एक एक लाइन में समरी देता हूँ, फिर आराम से पढ़ लेना। National technical textile mission, technical textile मतलब क्या, पहनने वाले से अलग कपड़े, मतलब ये शर्ट पैंट टी शर्ट ऐसा नहीं, बुलेट प्रूफ जैकेट, पैराशूट, जूते बांधने की वो डोरी जो होती है, शू लेसिस, मोबाइल के जो कवर होते हैं, पाउचेज वगैरह वगैरह। तो भारत की अभी लिमिटेशन ये है कि हम ऐसा बहुत सारा बाहर से इंपोर्ट करते हैं और उसको हम आत्मनिर्भर सेल्फ रिलायंट बनना है तो टेक्निकल टेक्सटाइल्स को प्रमोट करना होगा। और ये टेक्निकल टेक्सटाइल प्रमोट करने के लिए वो टैक्स में माफ़ी, सब्सिडी देंगे, रिसर्च डेवलपमेंट करवाएंगे वगैरह वगैरह चीज़ें उसमें होंगी। दूसरा है production linked incentive scheme, PLI. हालांकि वो पुरानी, वो ऐसा कहता है कि अगर एप्पल कंपनी भारत के अंदर चेन्नई में, कर्नाटक में आईफोन बनाती है तो कितने आईफोन ऐसे इंडिया में वो सेल कर पाया, और वो सेल कर पाया उसके सामने उसके फोर टू सिक्स परसेंट कुछ सब्सिडी दी जाए ताकि उसको प्रोत्साहन रहे भारत में ऐसा असेंबल इन इंडिया करने के लिए। उसमें बहुत सारे अलग अलग सेक्टर हैं, एक सेक्टर सोलर सेल भी है तो उसकी कुछ चीज़ों को नोटिफाई किया गया, इसलिए चर्चा में। अब पूरा उसमें क्या क्या है वो सब तैयार करने की ज़रूरत नहीं, दो लाइन में चीज़ पता हो दैट इज़ इनफ। फिर क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन एक्ट, इससे पहले एक और कानून था, ये याद रखना है, प्रिजनर्स एक्ट 1920, उसको रिप्लेस करके ये नया कानून आया जिसका नाम है क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन एक्ट। उसमें क्या, जो भी आदमी को गिरफ्तार किया तो उसका वो थंब प्रिंट लो, उसका सिग्नेचर स्टाइल, उसके पैर की क्या साइज़ है, रेटिना स्कैन, वो सब आप स्टोर कर सकते हैं। कितने साल के लिए स्टोर कर सकते हैं? It can be stored for 75 years. यह है 75 ईयर्स, 75 ईयर्स के लिए उसको स्टोर कर सकते हैं। स्वाभाविक है कुछ लोगों को मज़ा नहीं आएगा कि नहीं इसमें हमारी राइट टू प्राइवेसी को हनन होता है और fundamental right against self discrimination, किसी को आप मजबूर नहीं कर सकते खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए, लेकिन आप उसकी ये सब चीज़ें कलेक्ट कर लो, बायोलॉजिकल एंड फिजिकल सैंपल्स, तो फिर उसको कहीं पर फंसाया जा सकता है, राइट टू प्राइवेसी है। कुछ ये भी है कि पुलिस ने आपका डीएनए सैंपल या कुछ लिया, फिंगरप्रिंट सैंपल, और बाद में वो सैंपल मिक्सअप हो गया तो किसी और अपराधी ने कहीं और जुर्म किया हो लेकिन रिकॉर्ड में ऐसा दिखा है कि आपने किया है, तो it could result in conviction of the wrong person. Hollywood में ऐसे बहुत सारे मूवी बन चुके हैं, तो ये सब उसके चिंता के विषय।
आगे बढ़ते हैं, फिर छोटी छोटी कुछ स्कीमें जो चर्चा में थी। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, अब ये तो पहले से ही चल रही है, इसमें नया क्या आया? Particularly vulnerable tribal groups PVTG, अति ज़्यादा रूप से जो ऐसे शेड्यूल ट्राइब्स जो कि फॉर एग्जांपल हम देखें जरावा, ओंगे, शोम्पेन, वो सब अंडमान निकोबार लक्षद्वीप में जो रहते हैं, उनका pre agriculture level of technology, मतलब वो जो कपड़े जिस प्रकार के पहनते हों या शिकार करना, मछली पकड़ना, जंगल से कुछ फल फूल तोड़ के खाना, बहुत ही कम लिटरेसी हो, पॉपुलेशन भी एकदम कम हो, बाहर के लोगों से घुलते मिलते नहीं हो, ऐसे लोग। तो डेबर कमीशन ने उनको आइडेंटिफाई किया था। ऐसे कुल मिलाकर 75 ट्राइबल ग्रुप से, याद रखना। एक बार UPSC ने ऐसा पूछा कितने, 100 से ज़्यादा 125, तो कितने, 75 है। और ये कुछ नोटेबल हैं। आपके भी स्टेट में ऐसे कौन-कौन से ग्रुप्स हैं आप अलग से वो देख लेना बुक्स में से, आई थिंक ज्योग्राफी की बुक्स में होना चाहिए। तो उनको भी स्किल ट्रेनिंग मिले, ऐसा ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना में 4 नए स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। That is the gist of it. फिर एक और स्कीम आ रही है पीएम प्रणाम, हालांकि ये अभी आई नहीं है लेकिन न्यूज़पेपर वाले स्पेकुलेट करें कि आने वाली है। कुल मिलाकर बात यह है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, reduce the subsidy burden on fertiliser subsidy. वो बात ऐसी है, अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट सब्सिडी जो ये फर्टिलाइज़र की जाती है उसमें मान लीजिए 100 करोड़ रुपए सेव करा दे, तो उसका कुछ परसेंटेज केंद्र सरकार उस स्टेट को ग्रांट के रूप में, अनुदान के रूप में देगा, ऐसा जिस्ट है इसका। तो अभी के लिए यहाँ सब्सिडी बर्डन कम करवाएंगे, दैट इज़ द आइडिया. और स्टेट गवर्नमेंट्स को इंसेंटिवाइज करेंगे, उनको थोड़ा ग्रांट में पैसा देंगे। पूरी स्कीम जब नोटिफाई होगी तो हम लोग फिर से उसको आराम से देखेंगे। फिर ऐसी छोटी छोटी और स्कीम में पीएम श्री, पीएम श्री, पीएम श्री स्कीम ऐसा है कि हर ब्लॉक में कुछ दो स्कूल को आइडेंटिफाई करेगी सरकार, उसको थैला भर के पैसा देगी ताकि वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 को इम्प्लीमेंट कर सके। उसमें वही सब कि बच्चों को जो वो दर्शील सफारी वाली मूवी थी तारे ज़मीं पर, ऐसा सब अच्छे अच्छे पढ़ाएंगे और फिर कुछ ग्रीन स्कूल्स बनाएंगे, मतलब एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, पेड़ पौधे लगाओ, फाउंडेशन लिटरेसी मतलब वो ए बी सी डी और वो सब आना चाहिए उसको। Then internship with local artisans, जो भी कलाकार है, फोक सिंगर, कुछ हैंडीक्राफ्ट बनाते हैं, उन सब के साथ वो मिले। फिर ये कुछ नुक्कड़ नाटक, टॉय बनाना, वो सब उनको सिखाया जाए, वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाए, ये सब उसके अंदर काम होंगे। और भी चीज़ें वो सब चिकनी चुपड़ी बातें आप देख लेना। चर्चा में एक वेब पोर्टल भी था, ये सब एजुकेशन की बात करें तो आई स्टेम, आई स्टेम ऐसा पोर्टल है कि sharing of the research equipment and facility. मान लीजिए आई आई टी, एक आई आई टी के पास कुछ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप हो और बाजू में कोई छोटी कॉलेज है उनके पास नहीं है, तो टेम्पररीली उनको उधारी में चाहिए या कुछ प्रोजेक्ट के लिए उनके बच्चे यहाँ पर आकर कुछ देख सकते हैं क्या, ऐसा सब करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल है।
फिर विमन के लिए ऐसी एक नई स्कीम, प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान, बहुत आसान है। वो टीबी मुक्त भारत अभियान ऐसा कहता है कि आप एक इंडिविजुअल पर्सन या कंपनी टीबी पेशेंट को अडॉप्ट करो और उसको वो जो भी एक साल दो साल के लिए आप डोनेशन में जो पैसा देंगे तो उसको जो खाना चाहिए, उसको, अ, मेडिसिन देने हैं, उसके घर वालों को कुछ स्किल ट्रेनिंग देनी है, ये सब किया जा सके। तो उसकी पूरी सारी चीज़ है, वो आप आराम से पढ़ना। डॉट्स होता है वो क्या है, थेरेपी और वगैरह वगैरह। फिर domicile based job quota, Jharkhand सरकार कुछ ऐसी योजना लेके आ रही है कि 75% reservation to local people in even private sector. निजी कंपनियों के अंदर भी जो चालीस हज़ार रुपये तक की पर महीने की नौकरी है उसमें 75% यानी 3/4 जॉब्स लोकल यूथ के लिए आरक्षित हों। और झारखंड के अलावा आंध्र प्रदेश, हरियाणा भी ऐसे कुछ कानून पास कर रहे हैं। तो इसके एंटी आर्ग्यूमेंट क्या है, एक तो पूरे भारत के अंदर कहीं भी भी रहने का और व्यवसाय करने का जो अपना बुनियादी अधिकार है, फंडामेंटल राइट, वो वायलेट होता है। फिर ऐसे एरिया में मान लीजिए ऐसे टैलेंटेड एजुकेटेड लोग नहीं हैं तो कंपनी वाले वहाँ फैक्ट्री नहीं लगाएंगे, तो freedom to do business, competitiveness, या फिर कि कंपनी वाले ने ऐसे लोकल लोगों को नौकरी दे के उनको बहुत सारी ट्रेनिंग देनी पड़े तो कंपनी का इनपुट कॉस्ट बढ़ जाएगा कि इन सब की इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग भी मुझे करनी है। So these are the problem areas. फिर ऐसा ही उनका एक और बिल भी आ रहा है वो सब। फिर बिल्स की बात करें तो कंपटीशन अमेंडमेंट बिल, आप जानते हैं एक कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, उससे पहले भी एक संस्था थी monopoly and restrictive trade practices act, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाई। इनका काम क्या है, मोनोपोली से लड़ना या कार्टेलाइजेशन से लड़ना, कि एयरटेल और जियो दोनों गैंग बना ले कि हम लोग कोई भी प्रीपेड प्लान पाँच सौ रुपये से सस्ते में नहीं बेचेंगे, तो ये लोग इन्वेस्टिगेट करके उसको सजा देते हैं। अब ये वाला उनका जो कानून है जो साल 2002 में बना कंपटीशन एक्ट, उसको थोड़ा और स्टिक किया जाए, इसको और पावर दिए जाए, ऐसी सब इसमें बातें। और इसके ऊपर अपील में जाना हो तो कहाँ जा सकते हैं, national company law appellate tribunal जो कि कंपनी एक्ट में बनाया गया है, तो सीसीआई के खिलाफ ऊपर अपील में जाना तो ये वाली संस्था है। फिर एक और ऐसी सब नियम कानून जो चल रहे हैं, बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स, ये सब याद रखना है, वो mains में भी पेपर थ्री में कुछ बार पूछते हैं। तो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने नोटिफाई किया, बैटरी वो जो भी गाड़ियों में लगती होगी, बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स में लगती होगी, तो उसको डिस्पोज करना, रिसाइकल करना, उसमें क्या। अब कुल मिला के मैं आपको जिस्ट बताता हूँ, इन चीज़ों में होता ये है, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ईपीआर, वो ऐसा कि जिसने मान लीजिए एक्साइड कंपनी ने बैटरी बनाई तो वो उसकी जिम्मेदारी होगी कि ख़राब हो गई, पुरानी हुई, फेंकी हुई बैटरियों को वापस कलेक्ट करना, उसको या तो रिसाइकल करना या उसमें वापस जो भी एसिड भर के वापस रिचार्ज करके वापस बेचना। तो उसका सब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रिपोर्टिंग होगा। अगर ये एक्साइड कंपनी ऐसा नहीं करती तो उस पर जुर्माना लगेगा और वो वाले फंड में से किसी और एजेंसी को पैसा देंगे जो ये सारा काम देखेगा। So that is the gist of it, बाकी और आप उसमें पढ़ लेना।
फिर मुद्दा आया फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट रूल्स। वो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने फीमा एक्ट में कुछ नोटिफाई किया कि भारत के लोग भारत से बाहर जब शेयर बाजार में इन्वेस्ट करते हैं तो उस पर क्या नियम लगेंगे, थोड़े सख्त किए गए। जैसे एक तो ऐसी बात कि अगर आप एक इंडियन रेसिडेंट हैं और आप कोई फॉरेन कंपनी में इक्विटी इन्वेस्टमेंट मतलब शेयर्स खरीदते हैं तो हर साल आपने उसका सारा रिपोर्ट भारत सरकार को देना होगा। फिर आप रियल एस्टेट और गैम्बलिंग वाली कंपनियों में, फॉरेन कंपनियों में पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तीसरा, भारत का कोई विलफुल डिफॉल्टर है, मतलब जानबूझ के जो भारत के लोन वापस नहीं चुका रहा है, जैसे विजय माल्या, तो उसने फिर वो अमेरिका या लंदन में जाके अपने नए बॉन्ड इशू करे, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करे, तो ऐसा कोई भी वो अगर फाइनेंशियल कमिटमेंट करेगा तो उससे पहले उसने भारत सरकार से एनओसी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा। फिर स्कीम्स के अंदर सीड स्कीम, सीड स्कीम का पूरा फुल फॉर्म हम याद नहीं करेंगे, वो डी नोटिफाइड ट्राइब्स के लिए है, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री की योजना। तो पहले तो समझते डी नोटिफाइड ट्राइब्स क्या है। अंग्रेज़ों के ज़माने में एक कानून बना था क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट, तो ऐसा कहते थे ये कौम या ये जाति वाले लोग वो जन्म से ही अपराधी हैं और ये ऐसा ही सब जो भी रॉबरी वगैरह कुछ वो करते हैं। अब आज़ादी के बाद वो कानून को रिपील किया गया, तो ये जो नोटिफाइड ट्राइब्स थी, नोटिफाइड क्रिमिनल ट्राइब्स, उसको डी नोटिफाई किया गया, इसलिए उसको कहते हैं डी नोटिफाइड ट्राइब्स। और फिर उनके विकास के लिए सब स्किल डेवलपमेंट, बिजनेस लोन दिए जाएं, ऐसी सब चीज़, तो वो सीड स्कीम है, S E E D seed scheme कौन चलाती है? सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री चलाती है। तो यहाँ तक हम लोग पहुँचे, दिस इज पेज 36। मित्रों ये जो Unacademy की आर्टिकुलेट मैगजीन, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगेन आई रिपीट, ये लिंक ऊपर है और वहाँ से आप ले लें। Unacademy क्या है? एक ऐसा प्लेटफॉर्म आप उसको सोच सकते हैं जैसे वो अमेजॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स वगैरह होता है कि एक ही सब्सक्रिप्शन में सारे शोज़ अनलॉक हो जाएं। तो बड़े-बड़े जितने टीचर्स हैं, चाहे मैं Economy पढ़ाऊँ, सुदर्शन गुजर सर जो ज्योग्राफी पढ़ाएँ, polity doctor Siddharth Arora sir, history Prateek Nayak sir, Pavneet sir international relation, CSAT वगैरह मधुकर कोटावे सर, और बाकी और भी हमारे साथ बहुत सारे बड़े-बड़े टीचर्स हैं। तो उन सबके सारे कोर्स, कोर्स आप एक साथ में यूज़ कर सकें, उसकी ये पूरी चीज़ है। और यहाँ पर आपको मतलब टॉप एजुकेटर्स के साथ ऐसे लाइव क्लासेस, UPSC mains की test series with evaluation, prelim की टेस्ट सीरीज़, फिर अगर आप वो आइकॉनिक पैकेज लेते हैं तो एड ऑन के रूप में 20 printed notes covering the general studies for prelims and mains, ये सब मिलता है। और अभी इसमें 20% डिस्काउंट कूपन भी चल रहा है, तो कोड आप यूज़ करें Mrunal डॉट ओ आर जी। और ये Unacademy से सिलेक्शंस भी आए हैं, 170 से ज़्यादा लोग पिछले 2 साल में हर साल सिलेक्ट हुए हैं, including all India rank 2 Jagriti Awasthi जो IAS है। और ये ऐसा नहीं कि सिर्फ मॉक इंटरव्यू के अंदर वो लिया होगा, नहीं, उन्होंने कोर्स भी पूरा कंप्लीट किया था फॉर General Studies, और वो उससे हमको उनको फ़ायदा हुआ।
So yes, take benefit of that. अब यहाँ पर कुछ लोगों को थोड़ी कंफ्यूजन रहती है कि ये सब चीज़ होती क्या है, iconic combo, iconic and plus. अब कुल मिलाकर चीज़ ऐसी है कि ऑप्शनल सब्जेक्ट के लेक्चर, जीएस के lecture, personal mentors, notes, prelim की टेस्ट सीरीज़, mains की टेस्ट सीरीज़ और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज़। तो ये सब कुछ आपको चाहिए तो कौन-कौन सी चीज़ मिलती है, तो सारी की सारी आपको चाहिए तो आइकॉनिक कॉम्बो। अगर आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट वाला नहीं लेना है तो आइकॉनिक, और आपको उसमें ये प्रिंटेड नोट्स नहीं चाहिए, मेंटर्स नहीं चाहिए, ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं चाहिए तो प्लस, ऐसी अलग-अलग वो पैकेजिंग होती है। तो ये वाले वीडियो को आप इधर पॉज करके भी आराम से समझ के वो सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो नोट्स, टेस्ट सीरीज़ वगैरह है, वो कोई ऐसा है कि उसने कोर्स पूरा कंप्लीट कर दिया और उसको अब वापस से पूरा सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, सिर्फ ऐसा इंडिविजुअली कुछ पैकेजेस लेने हैं तो वो भी वो खरीद सकता है। तो ये येलो वाली चीज़ें वो अलग से आप स्टैंड अलोन भी ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों के लिंक्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। आगे बढ़ते हैं तो हम लोग पढ़ रहे थे ये Current Affairs फॉर सितंबर। इसमें और बड़ी चीज़ आई थी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। वो कौन संस्था बनाती है आपको पता होना चाहिए, United Nation Development Programme UNDP, Amartya Sen और वो पाकिस्तान के एक इकोनॉमिस्ट थे, दोनों ने मिलके ये किया। अब यहाँ पर फॉर्मूला क्या है, हेल्थ, एजुकेशन और इनकम, उनके indicators, life expectancy at birth, expectance, और आप स्कूल में कितनी पढ़ाई करेंगे और आपकी पर कैपिटा, ये देश की ग्रॉस नेशनल इनकम क्या है, उसका क्यूब रूट निकाल के एक नंबर आता है कि सपोज पॉइंट सिक्स नंबर आया तो वो आपका मार्क्स हो गया। अगर स्विट्ज़रलैंड का पॉइंट नाइन आया तो वो आपसे ऊपर है, तो उस हिसाब से रैंकिंग बनेगी। अब रैंकिंग में किसको पहला नंबर मिला तो स्विट्ज़रलैंड को, और भारत देश को कितना मिला, पहले वन थर्टी टू था दो हज़ार इक्कीस में, अभी माफ़ कीजिए पहले वन थर्टी था दो हज़ार बीस में, उससे हमारा थोड़ा गिर गया, वन थर्टी टू हो गया दो हज़ार इक्कीस में। और भी उसमें चीज़ें वो आराम से आप पढ़ लेना। ऐसी वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने बनाई, उसमें कि सब सोशल प्रोटेक्शन मतलब E P F O, E S I C, ये pension, medical, medical insurance, maternity benefit, वो सब भारत में हार्डली लेस देन पच्चीस परसेंट इंडियंस को वो मिलता है और वो सब ठीक करने की ज़रूरत है। उसी तरह ऑक्सफैम का इनइक्वालिटी या डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट की महिलाओं के साथ कितना भेदभाव होता है, उनको बहुत कम सैलरी मिलती है, जॉब्स मिलती है वगैरह। सारे डेटा याद करने की ज़रूरत नहीं, कुछ चीज़ें याद कर सकते हैं जब आप mains Answer Writing या निबंध में आपको कुछ लिखना है। सो दिस इज डन। उसके बाद Economy, अब कुछ होता है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क, वो ऐसी चीज़ है शरारती बच्चों की प्रिंसिपल अगर एक ब्लैक लिस्ट बनाए दे तो उसी तरह जो कमज़ोर बैंक है उसकी आरबीआई एक लिस्ट बनाता है और फिर उन पर ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस करता है कि तुम नए ब्रांच नहीं खोल सकते, तुमको आ, अपने डायरेक्टर्स को तुम सैलरी और डिविडेंड नहीं दे सकते। तो कोई बैंक होगा उसको डाला होगा ब्लैक लिस्ट में, फिर वापस वाइट लिस्ट किया, दैट इज थिंग। अब वो कौन सी बैंक थी वो जनरल नॉलेज याद नहीं रखनी कि सेंट्रल बैंक था। What you have to remember is अच्छा ये पीसीए फ्रेमवर्क आरबीआई का है और ऐसी सख्ती दिखाने के लिए है।
उसमें भी फिर सब रिस्क कैटेगरी वगैरह होते हैं। You can prepare in more detail अगर आप आरबीआई या बैंक की तैयारी कर रहे हैं। उसके बाद कॉमर्स मिनिस्ट्री लेकर आई है नेशनल लॉजिस्टिक्स पॉलिसी। उसमें बात ऐसी है कि माल परिवहन, रसद परिवहन, ये माल सामान एक जगह से दूसरी जगह रेलवे, हाईवे, इनलैंड वाटरवे वगैरह से जो हम भेजते हैं उसका खर्चा कितना आता है, तो वो इतना ज़्यादा खर्चा है कि it is like thirteen to fourteen percent of our GDP, जबकि अमेरिका यूरोप में वो सारा माल सामान वो जो ट्रांसपोर्ट करते हैं वो hardly eight percent of their GDP उतने ही खर्चे में हो जाता है। तो हम भी ऐसा कम करेंगे, उसके लिए सब पोर्टल बनाएंगे, integration of all these things और infrastructure development, PM Gati Shakti for connectivity and main material का फास्टर ट्रांसपोर्ट वगैरह, उसमें सब चिकनी चुपड़ी बातें होंगी, वो सब आप पढ़ के ख़त्म करना। ये पेज 45 पे दिया है। उसी तरह ये financial stability and development council, वो ऐसा फाइनेंस मिनिस्टर और अलग अलग रेगुलेटर आरबीआई, सेबी वगैरह के वो मिलके कुछ चर्चा करे, that is FSDC। तो बेसिक कंपोजिशन पता होना चाहिए। एक बार UPSC ने मेंबरशिप के बारे में भी पूछा तो टेक वो सब आराम से पढ़ लेना, इधर दिया है। फिर सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी और वो सब चीज़ें वो ऑलरेडी हम लोग जस्ट मिनट सीबीडीसी वगैरह हम पढ़ चुके हैं पहले भी। आरबीआई जो करेंसी नोट प्रिंट करता है उसकी जगह वो डिजिटल तरीके से उसको इशू करे, वो है सीबीडीसी प्रोजेक्ट। अब उसका सब चल रहा है। My own personal opinion is ये खत्म होने दो, 2023 में Economic Survey आएगा तब तक इसका फाइनल जो सोल्यूशन या इंप्लीमेंटेशन हुआ तो आराम से पढ़ लेंगे। लेकिन जो लोग एकदम नए हैं और उनको थोड़ा बहुत जानना है तो इधर आर्टिकल दिया है, आप आराम से देख लेना। उसी तरह क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वो भी सब दिया, जैसे इथेरम क्रिप्टो करेंसी, तो क्रिप्टो करेंसी चलती है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से और उसको मेंटेन करने के लिए ढेर सारे सर्वर और कंप्यूटर पूरा दिन चलाने पड़ते हैं, जिसमें बहुत बिजली खपत होती और उसके लिए डीजल जनरेटर चलाओ, थर्मल कोल पावर प्लांट का यूज़ करो तो बहुत सारा ग्रीन हाउस गैस एमिशन भी होता है। तो इथेरम ये जो क्रिप्टो करेंसी है बिटकॉइन जैसी, उन्होंने अपने सॉफ्टवेयर में अपडेट किया जिसको कहा मर्ज अपडेट। उससे फ़ायदा है कि पहले जितनी बिजली खाता था उससे 99% कम बिजली में वो अपना काम कर सके। So this type of things can help. तो अगर आरबीआई और दूसरे जो संस्थान जो अपनी सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी लाना चाहते हैं उसमें ऐसी टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करे तो बहुत सारी अपनी ऊर्जा एनर्जी सेविंग हो सकती है। ऐसी सब मनी बैंकिंग फाइनेंस की बातें करें, ये कोरोना के दौरान सरकार लेकर आई थी emergency credit line guarantee scheme ECLG। वो ऐसा कि एमएसएमई सेक्टर को लोन में कुछ सरकार मदद करेगी, सब्सिडी देगी, या उसको बैंक वाले ने लोन दिया और उसमें लोन डिफ़ॉल्ट हो गया तो सरकार नुकसान की भरपाई करेगी, ऐसी सब चीज़। एग्जैक्ट स्कीम क्या थी वो मैंने फ्री पूरी सीरीज जो चलाई विन 22 सीरीज़, उसमें सारे Economy अपडेट देख लीजिए, आपको मिल जाएगा। अभी नेगेटिव न्यूज़ में इसलिए है कि ये स्कीम में जितने लोन दिए थे तो हर छः लोन में एक लोन वो एनपीए हो गया, बैड लोन हो गया, मतलब उसका जो प्रिंसिपल इंटरेस्ट चुकाना चाहिए, उसकी जो तारीख होती है इंस्टॉलमेंट की किस्तों की, उसके भी ऊपर बियॉन्ड 90 डेज हो गए तो उसको हम एनपीए बोलते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, अनर्जक परिसंपत्तियाँ। तो वो सब प्रॉब्लम्स चल रहे हैं।
खैर वो भी जो नए हैं उनको जानने के लिए, बाकी पुराने लोगों को तो पता ही होगा कि अच्छा ये है। उसी तरह एमएसएमई की क्या डेफिनेशन है, ये भी जो पुरानी थी अभी काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं उनको ये सब पता होगा, लेकिन जो नए हैं उनको नहीं पता, तो वो देख लेना। फिर मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क, वो वही सब रेलवे ट्रेन एयरपोर्ट सबको कनेक्ट करेंगे, सब बातें। Economic advisory council to prime minister, जिसके चेयरमैन मेरे ख्याल से विवेक देबरॉय हैं, तो उन्होंने एक रिपोर्ट बनाया road map for India at hundred, मतलब दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टी सेवन जब भारत की आज़ादी को सौ साल ख़त्म होंगे, तब प्राइम मिनिस्टर मोदी चाहते हैं कि हमारा देश विकसित देश हो जाए, डेवलप कंट्री। तो उसमें क्या-क्या करने की ज़रूरत है उसकी सब बातें हैं। ये मैं पढ़ने नहीं बैठूंगा, बहुत आसान सी चीज़ें हैं, labour productivity, mobilisation, skill development वगैरह वगैरह, तो वो आप आराम से देख लेना। क्या ये बहुत इंपॉर्टेंट है मित्रों। इसके अलावा अभी देखिए प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा कि डेवलप कंट्री बनानी है, तो जो Economic Survey अगले साल आएगा जनवरी फरवरी 2023 में, उसमें उसकी बहुत सारी ब्लूप्रिंट और सजेशन उसने दिए होंगे, तो वो वाला इसको रिकैप भी करेगा, तो उधर एक साथ पढ़ लेंगे। अपनी एग्जाम कल सुबह नहीं है, ऐसे लोड में आप तैयारी करेंगे तो आप हमेशा परेशान रहेंगे। क्या आगे बढ़ते हैं मित्रों। Unacademy ने कुछ नए चैनल्स लॉन्च किए, जैसे Unacademy मार्गदर्शक, वो एकदम नए विद्यार्थी जो अभी स्कूल कॉलेज में और कैरियर में क्या करना चाहिए, medical, engineering, pharmacy, commerce, arts लेना है वगैरह, और आगे क्या क्या चुनौती आती है, कैरियर बैकअप क्या हो सकते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में फेलियर के बाद, तो वो सब की गाइडेंस काउंसलिंग के लिए चैनल है मार्गदर्शक। दूसरा, ये सब Current Affairs कवरेज के लिए Unacademy का नया चैनल UPSC अनस्टॉपेबल्स। UPSC अनस्टॉपेबल एक ऐसा चैनल है कि जहाँ पर ये Current Affairs की सब डेली चीज़ चलती है। वहाँ पर Unacademy के एजुकेटर मोदित गुप्ता सर वो दो सीरीज़ चला रहे हैं। एक तो है डेली Current Affairs, वो प्रीलिम mains इंटरव्यू सारा कॉम्प्रिहेंसिव उसमें चीज़ चले, और दूसरी चल रही है CSAT, तो आपका ये मैथ्स रीजनिंग वगैरह, तो उसका आप लाभ लीजिए। ये सब्सक्रिप्शन आप, मतलब ये तो फ्री चैनल है तो हाँ इसको सब्सक्राइब करो ऐसा। इसके अलावा इसी चैनल पर आ, कुछ दिन पहले जो गांधी जयंती हुई थी, तो हमने एक वीडियो बनाया था गांधी जी का पूरे जो फैक्चुअल डिटेल्स हमको याद करनी है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, वो पूरी चीज़। और ये भी ऐसा है, let me show, कि इसमें पूरा हैंड आउट है, तो वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में, मतलब Rapid Revision के लिए आपको सुविधा रहे, तो सब चीज़ें वो गांधी जी का डाउनलोड कर सकते हैं आप hand out. So take benefit of that also. उसके अलावा आर्ट कल्चर, पीआईबी, साइंस वगैरह के अपडेट्स आते रहते हैं, सो it is there. हाँ, तो हम आगे बढ़ते हैं। हम लोग देख रहे हैं सितंबर के Current Affairs, एनवायरनमेंट।
देखिए एनवायरनमेंट में अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन की छोटी मोटी समिट वगैरह होती रहती है, याद करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन UPSC में ये पूछते रहते हैं अतरंगी चीज़ें, पुराना पेपर भी आप देख लो। हाँ, तो वो सब दिया है, वो आप आराम से देख लेना कौन कौन सी ऐसी समिट और क्या green hubs, green fins hub हुआ तो वो मरीन टूरिज्म को प्रमोट करेंगे और कौन सी संस्था है तो यूएनईपी है। तो ऐसा दो दो लाइन में जो आप याद रख सके। नामीबिया से आठ चीते लेकर भारत में कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मध्य प्रदेश में उनको स्थापित किया गया, वो वाली चीज़ भी चर्चा में थी, उसको भी आप आराम से, और उसके क्या फ़ायदे नुकसान वगैरह उसमें दिया है। ला नीनिया, एनवायरनमेंट और जियोग्राफी की बात करें, अल नीनो क्या होता है, ये मतलब पेरू का जो कोस्ट है वहाँ से जो उसके ओशनीकरण वो गर्म या ठंडे होते हैं, उस हिसाब से जो पूरी टेम्परेचर और ओशन Current में प्रॉब्लम्स आती हैं उसके साथ जुड़े कंसेप्ट है। अल नीनो होता है तो इंडिया में बारिश कम आती है और ला नीनिया होता है तो इंडिया में थोड़ी अच्छी बारिश आती है। सामान्य रूप से अल नीनो मान लीजिए कि एक साल चलता हो तो ला नीनिया मान लीजिए नौ महीने चलता हो, तो ड्यूरेशन उसकी वैसे कम रहनी चाहिए। लेकिन अभी ये हुआ कि तीन साल से ला नीनिया चल रहा है तो उसको ट्रिपल डीप ला नीनिया वगैरह कहा गया। और बाकी ज्योग्राफी की पूरी थियरी आराम से वो आप पढ़ लेना। क्लाइमेट रेपरेशन, पाकिस्तान जिसके आतंकवाद के चलते इंडिया के इतने सारे लोग मर गए, तो हमने पहले तो उनसे रेपरेशन मांगना चाहिए कि तुम हमको पैसा दो, ये जितना जान माल का नुकसान करा है। लेकिन उल्टा ये ऐसा पूरी दुनिया को कह रहे हैं कि तुम्हारे चलते जो पॉल्यूशन हुआ उसके चलते हमारे देश में क्लाइमेट चेंज और बाढ़ आई, तो उसका दुनिया हमको रेपरेशन दे, ऐसी उनकी बात चल रही है। खैर फिर कुछ फ्लोरा फोना न्यूज़ ये है, रेड ईयर्ड स्लाइडर टर्टल, ये कुछ भारत के कुछ इलाकों में पाया जाता है। ये इसको मतलब इन्वेजिव स्पाइसीज जैसा ये कर रहा है, इन्वेजिव स्पीसीज मतलब ये गुंडई करता है और बाकी जो इसी के प्रजाति के दूसरे जो निर्दोष कछुए होंगे दूसरे अलग अलग वैरायटी के, उनका ये खाना खा जाता है और पूरा एरिया हड़प लेता है, थिंग्स लाइक that. तो इस पर चिंता चल रही है। World ozone day, world ozone day जो 16 सितंबर को मनाया जाता है, क्योंकि उस दिन वो कनाडा के मॉन्ट्रियल में उसकी संधि हुई थी, जिसमें वो जो भी हाइड्रोफ्लोरो कार्बन्स वगैरह बैन हुए थे, फिर पता चला उसकी जगह कुछ नए जात के केमिकल यूज़ किए जाते हैं जो ओजोन को डैमेज नहीं करते लेकिन वो ग्रीन हाउस गैस एमिट करते हैं, तो उसको बंद करने के लिए किगाली समिट हुई थी। तो वो सब यहाँ पर जनरल नॉलेज दी गई है एनवायरनमेंट की, आप देख लेना अगर आपको नहीं पता है। फिर एग्रीकल्चर की तरफ बढ़ें, वन नेशन वन फर्टिलाइज़र, वो ऐसा है कि कोई भी कंपनी मान लीजिए इफ्को, क्रूबको, जो भी ऐसी फर्टिलाइज़र कंपनी फर्टिलाइज़र बनाती है, जैसे यूरिया, पोटाश वगैरह, तो उसकी थैली का रंग अब से ऐसा होना चाहिए और उसमें टू थर्ड एरिया में ये सब भारत सरकार की योजना का स्कीम लोगो हो और फिर नीचे वन थर्ड एरिया में उस कंपनी का नाम लिखा हो। ऐसा ब्रांडिंग पैकेजिंग करने की गाइडलाइन, उस चीज़ को हम क्या कहेंगे, वन नेशन वन फर्टिलाइज़र। इसके क्या फ़ायदे हैं भाई, क्योंकि सरकार इतनी सारी सब्सिडी देती है तो सरकार चाहती है कि हमारा उस पर सब ऐसा बड़ा बड़ा नाम हो। दूसरा, अगर ऐसी आप स्पेशल कलर की थैलियाँ इस्तेमाल करेंगे तो अपना यूरिया मान लीजिए बांग्लादेश या नेपाल में जो स्मगल होता हो तो कोई जा रहा है और ट्रक दे रहा है, ये इधर क्यों जा रहा है, तो वो पूछेगा इधर उधर पुलिस को इन्फॉर्म करे तो पकड़ने में सुविधा रहे, स्मगलिंग डाइवर्जन को लड़ सके वगैरह उसके चीज़ें। क्रिटिक्स ये बोलते नहीं ये तो मोदी सरकार अपना इलेक्शन जीतने के लिए ऐसा सब दिखा रही है और उत्तर प्रदेश में भी राशन देते हैं तो उसमें सीएम और पीएम के फोटो होते हैं, बट वो सब पॉलिटिकल चीज़ें इतनी काम की नहीं। हमको जो जानना था स्कीम हमने जान लिया। केमिकल फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री की स्कीम है वन नेशन वन फर्टिलाइजर, क्या है, ब्रांडिंग पैकेजिंग सब यूनिफॉर्म करने की ऐसी सब गाइडलाइंस। एनवायरमेंट एग्रीकल्चर में एक और मुद्दा चला था, ज़ॉम्बी आइस। तो ज़ॉम्बी आइस ऐसा कि ग्लेशियर वगैरह कैसे बनते हैं कि उसके ऊपर कोई नदी होगी, वहाँ से पानी आता होगा और फिर ये सब ऐसा है। लेकिन कोई ऐसा ग्लेशियर या बड़ा सा आइस का पिलर कि उसको ऐसा नदी में से पानी नहीं आ रहा है, तो जैसे ज़ॉम्बी को खाना नहीं मिला और वो सब मरने को आया, ऐसा ये मृत जैसे हो गए और ये सब गिर के फिर समंदर में चले जाएंगे, ऐसा आइस सब टूट जाएगा ज़मीन से, तो उससे सी वाटर राइज बढ़ेगा, उससे सब ये छोटे छोटे जो आइलैंड नेशन है वो डूब जाएंगे। और ऐसा फ्रेश वाटर अगर समंदर में पहुंच जाएगा तो समंदर का पानी जो अल्कलाइन होता है वो थोड़ा एसिडिक तरफ हो जाए, जिससे बायोडाइवर्सिटी को नुकसान वगैरह वगैरह बहुत सारे प्रॉब्लम, तो वो उधर दिया है। क्लाउड सीडिंग, क्लाउड सीडिंग का मतलब क्या है, बारिश नहीं हो रही है तो एरोप्लेन की मदद से सिल्वर आयोडाइड और ऐसे केमिकल्स को उस क्लाउड पे छिड़का जाए और फिर वहाँ बारिश हो सके, उस चीज़ को कहते हैं क्लाउड सीडिंग। तो चाइना कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है। ये क्लाउड सीडिंग, ये वो एरोप्लेन जाएगा, सिल्वर आयोडाइड पार्टिकल डालेगा, जिससे यहाँ पर जो भी उसका स्थापन होना है और फिर वो क्रिस्टल के आसपास आइस बनेगा और फिर पानी बनेगा और ये नीचे गिरेगा। स्मृति वन मियावाकी फॉरेस्ट, वो कच्छ के अंदर, गुजरात के कच्छ के अंदर एक मियावाकी मेथड से एक आध महीने में ही पूरा जंगल बना दिया और वो सब उद्घाटन हुआ। मियावाकी मेथड के बारे में UPSC ने एक बार पूछा भी था एमसीक्यू में कुछ। साइंस टेक्नोलॉजी और environment continued. Forever chemicals, forever chemical मतलब पॉली फ्लोरो अल्कलाइल सब्सटेंसेस। वो ऐसे कि जैसे सपोज आपने नॉन स्टिक कुकवेयर है या ऐसे कपड़े जिस पर पानी नहीं चिपके, stain resistant fabrics, cosmetic, fire fighting foam वगैरह, तो इसमें जो यूज़ होता है ऐसा केमिकल, और स्वाभाविक है वो मतलब बायोडिग्रेडेबल नहीं होगा, उससे कैंसर हो जाएगा, एनवायरनमेंट को ख़राब करेगा, ऐसी सब उसकी चिंता का विषय। फिर साइंस में ये सब जेम्स वेब टेलीस्कोप, हालांकि UPSC ने mains में भी इसको पूछ लिया।
फिर ये स्पेस ऑब्जर्वेटरी और फिर क्रिस्पर। क्रिस्पर क्या है? वो डीएनए काट कर उसको एडिट करने का एक टूल है और सिकल सेल एनीमिया को रिसर्च करने के लिए भारत सरकार ने बोला ये वाले टूल यूज़ करके आप उसे रिसर्च करिए, तो इसलिए चर्चा में था। साइंस की चीज़ें में तो मैं आपको दो दो लाइन में बढ़ा के उड़ा रहा हूँ क्योंकि वो आसान है, आप खुद से पढ़ लेना। वैक्सीन नाक से सूंघ के ले सके ऐसी भारत बायोटेक की इंट्रानेजल वैक्सीन वो अप्रूव हुई, इनकोवैक। फिर एक सर्वाइकल कैंसर की भी वैक्सीन थी, let me scroll down. Cervical cancer, गर्भाशय का कैंसर जो कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस से होता है। अब वैसे उसकी अमेरिका यूरोप में बनी वैक्सीन ले तो छः हज़ार दस हज़ार रुपये की आती है। तो भारत की सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया उसने सेरावैक नाम की एक बहुत ही सस्ती वैक्सीन निकाली है, उसको अप्रूवल मिला। मित्रों ये Unacademy के अंदर लाइव लेक्चर्स वगैरह तो होता ही है, लेकिन अगर आप सिर्फ अलग से मेंस टेस्ट सीरीज़ भी लेना चाहें तो वो चीज़ भी अब अवेलेबल है और वहाँ पर भी डिस्काउंट कूपन के साथ अभी सब चल रहा है। You can take benefit of it और उसका डिस्क्रिप्शन लिंक वगैरह सब नीचे दिया है। मेंस टेस्ट सीरीज़ के अंदर मतलब पहले सेक्शनल टेस्ट होंगे, फिर फुल लेंथ टेस्ट होंगे, आपके आंसर्स को इवेल्युएट किया जा किया जाता है और उसके अंदर आपको सब फीडबैक मिलती है, वो वाली चीज़। इंटरनल सिक्योरिटी और मिलिट्री वगैरह में क्या चल रहा है, एक तो फिंगरप्रिंट आइडेंटिफिकेशन की पूरी सिस्टम, तो वो होम मिनिस्ट्री ने कुछ उसका नया सेंटर है और उसमें वो सब कंप्यूटर अपग्रेड किया, ऐसी बात है। फिर ये सब मिसाइल वगैरह की चीज़ें आप आराम से कर सकते हैं। फिर अदर हिस्ट्री कल्चर में नेटवर्क ऑफ लर्निंग सिटी, वो यूनेस्को का कुछ प्रोग्राम होगा और उसमें ये केरला और तेलंगाना के कुछ सिटीज़ को वो फंडिंग देंगे, सब आर्ट कल्चर प्रमोट करें, ऐसी बात है। उसके अलावा कुछ कम्युनिटीज़ को शेड्यूल ट्राइब स्टेटस दिया गया, उसकी क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, कल्चरल एस्पेक्ट्स हैं। फिर ये मार्तंड सूर्य मंदिर जो कश्मीर के अनंतनाग में है, तो वहाँ पर कुछ पूजा होने वाली थी और वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कहा नहीं ये सब उसकी धरोहर को सुरक्षित करने के लिए आप ऐसा सब यहाँ पर बड़े जोर शोर से ना करें वगैरह, तो प्लेसेस इन न्यूज़। फिर ऐसे सब अवार्ड और मिलिट्री के अंदर ये आप जानते हैं नया नेवी का नया वो ध्वज है, पहले यहाँ पर सेंट जॉर्ज का क्रॉस रहता था, उसको हटाकर भारत का ध्वज डाला जाए, ऐसी चीज़। फिर तेजस और वो सब वेपन की अपडेट्स चल रहे हैं। FSSAI that is food safety and standard authority of India, जो कि कुछ Current Affairs पीडीएफ वालों के मुताबिक मतलब दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और दो दो पेज भर के उसकी पीएचडी करना जरूरी है। खैर वो अभी चर्चा में इसलिए कि ये जो प्री पैकेज फूड होता है, ये बिस्किट वेफर वगैरह, वो कितना जंक है, उसमें कितना हार्मफुल केमिकल है, उसके लिए कुछ रेटिंग सिस्टम हो जीरो से फाइव, जैसा टीवी फ्रिज पे होता है ना वो rating system, energy star rating ऐसा करने की, पर वो ड्राफ्ट स्टेज में तो अभी हम दिमाग खर्च नहीं करेंगे बहुत।
फिर ये अलग अलग छोटी छोटी चीज़ें, वो मुल्ला पेरियार डैम, अब जो पहले से तैयारी कर रहे हैं उसको तो पता होगा, लेकिन जो नए स्टूडेंट उसको नहीं पता, तो जानकारी के लिए दिया वो केरला और तमिलनाडु के बीच उसका पानी का बंटवारा और डैम सेफ्टी की लड़ाई जो हमेशा चलते रहती है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, वो भी आसान है, आप पढ़ के ख़त्म करो। नेशनल गेम्स कहाँ पर होंगे। फिर एंटी रेडिएशन पिल्स, यूक्रेन के अंदर कुछ न्यूक्लियर पावर प्लांट और रशिया उधर बमबारी कर रहा है, तो लोगों में न्यूक्लियर अटैक के चलते वो सारे केमिकल और न्यूक्लियर डैमेज हो जाए बॉडी को, उससे बचाने के लिए पोटेशियम आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड के टैबलेट सबको एडवांस में बांटे गए, तो वो चर्चा में था। अच्छा, तो साइंस में याद क्या रखना है, एंटी रेडिएशन पिल में कौन सा केमिकल है, पोटेशियम आयोडाइड है, कुछ दूसरा क्लोरीन है, आयोड ब्रोमाइड है, क्या है, पोटेशियम आयोडाइड। फिर ये सब मिलिट्री में अमेरिका जो पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन फाइटर प्लेन और उसके जो भी एड ऑन वेपन मिसाइल वगैरह के लिए पैसों की मदद करने वाला है, कितनी 450 मिलियन, तो भारत ने इस पर काफ़ी नाराज़गी जताई है, इसलिए वो चर्चा में। साइबर सिक्योरिटी के लिए वो सर्ट इंडिया ने कुछ नया सिनर्जी नाम का एक्सरसाइज किया वगैरह। फिर कुछ डिजीज़, ये टोमेटो फ्लू वगैरह चर्चा में। फिर फार्मास्यूटिकल दवाइयों के सही दाम जानने के लिए एक ऐप बनाया गया, वो नप्पा नाम की संस्था ने, उसको नया अपडेट दिया गया है। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, तो जैसे भारत में डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है, ऐसा बाकी जितने अलग-अलग देशों में हो गया, उन सब का हेडक्वार्टर जो स्विट्ज़रलैंड में है, और कुछ नया ट्रीटी आने वाला था इसलिए चर्चा में। ट्रीटी में क्या लिखा है वो काम का नहीं, सफिशिएंट टू नो दो लाइन में। अच्छा, स्विट्ज़रलैंड में हेडक्वार्टर है और कोई संस्था ऐसी है। स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर दो चीज़ें हुई। नासा का ये मार्स में उन्होंने कुछ अपना रोवर भेजा है, तो उसमें एक मॉक्सी नाम का डिवाइस है। ये क्या करता है, मार्स के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है या कार्बन मोनोऑक्साइड है उसको कन्वर्ट करके उसमें से ऑक्सीजन बनाता है, और वो उसका प्रयोग सफल रहा। सेपरेटली इसरो ने बनाया है इन्फ्लेटेबल एरोडायनामिक डिसेलरेटर, मतलब वो सैटेलाइट का जो रॉकेट नीचे गिरेगा तो वो गिरते गिरते टूट नहीं जाए उसका, और पानी में वो समंदर में गिर रहा है तो कैसे उसको रिकवर करेंगे, उसकी पूरी सिस्टम बन रही है। मलेरिया की नई वैक्सीन आर टू मैट्रिक्स बन रही है वगैरह। फिर जियोग्राफिकल इंडिकेशन, जीआई टैग, जैसे कि दार्जिलिंग की चाय, तो अगर केरला में कोई चाय उगाता है और फिर कहे दार्जिलिंग की चाय तो उसको सजा हो जाएगी, तो ऐसे जीआई टैग्स दिए जाते हैं। तो चर्चा में आया बिहार का मिथिला मखना, उसको जीआई टैग्स मिला है। मित्रों ऐसे छोटी छोटी चीज़ें, वो ऐसा नहीं कि hundred out of hundred question है इसमें से ही आने वाले हैं, लेकिन एक दो ऐसी छोटी चीज़ें वो पूछते हैं। UPSC IAS में शायद नहीं आए तो जो दूसरी एग्जाम है CAPF CDS वगैरह, उसमें तो ऐसा जनरल नॉलेज पूछते रहते हैं बार बार। एक बार पहले भी कुछ पूछा था कुछ कि कन कंदमहाल हल्दी वो किसका, उड़ीसा का जीआई टैग है या कुछ, तो थोड़ी नज़र रहनी चाहिए। ऐसे सब एमसीक्यू की प्रैक्टिस के लिए Unacademy हर रविवार सुबह ग्यारह बजे एक टेस्ट होती है Unacademy कॉम्बैट, जिसमें फिफ्टी क्वेश्चन और सिक्सटी मिनट्स में वो कंप्लीट करना होता है। और ऐसा अल्ट्रा कॉम्बैट होने वाला है सोलह तारीख को, जो Current Affairs स्पेसिफिक होगा। और Economy में हमने जितने Current Affairs करे उसके करीब जो आठ दस सवाल मैंने भी बनाए, तो आप उसमें हिस्सा लीजिए। और लाइव टेस्ट में आप दोगे और आपका नंबर आते हैं सब लैपटॉप, अमेजॉन गिफ्ट कार्ड वो सब भी है। और उसके अलावा आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है फॉर the subscription, तो टेक बेनिफिट ऑफ it. इसका भी नीचे लिंक रजिस्ट्रेशन वगैरह डिस्क्रिप्शन में दिया है। वो कॉम्बैट ऐसा नहीं कि इनाम जीतना इसलिए लेना है, इसलिए भी क्योंकि क्वेश्चन से आपको प्रैक्टिस मिलती है। पिछले साल भी करीब तेईस टॉपर्स, ट्वेंटी थ्री टॉपर्स वैसे थे जो रेगुलरली इस कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करते थे, जैसे भविष्य, अक्षय, पंकज वगैरह। आगे बढ़ते हैं, पर्सन इन न्यूज़। एक तो मिखाइल गोर्बाचेव जिनका देहांत हुआ, और दूसरा अन्ना भाऊ साठे जिनको लोक शाहिर का उपनाम भी दिया गया था। वो सब कम्युनिस्ट मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी से इंस्पायर होकर उनने कविता और लिटरेचर लिखा था। तो उनका स्टैचू प्रतिमा मॉस्को में उसका अनावरण किया गया, इसलिए वो चर्चा में। तो अन्ना भाऊ साठे फ्रीडम स्ट्रगल के ज़माने के शायर, लोक शाहिर, बैलेडियर या पोएट, ये एक हुआ। फिर ऐसे ही एक और भी चर्चा में थे पांडुरंग सदाशिव खानखोजे, वो भी एक फ्रीडम फाइटर थे और वो मैक्सिको में गए थे और मैक्सिको के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन लाने में उन्होंने सब एग्रीकल्चर साइंटिस्ट के रूप में काफ़ी भूमिका अदा की थी और उनका भी एक स्टैचू जो मैक्सिको में अनावरण हुआ तो चर्चा में पांडुरंग सदाशिव खानखोजे। एक अन्ना भाऊ साठे जिनका स्टैचू का रशिया में, और पांडुरंग सदाशिव खानखोजे उनका कहाँ पर, मैक्सिको में। अन्ना भाऊ साठे शायर थे, ये थे शायर थे, कवि थे, और ये थे वो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे। खैर ऐसे सब Current Affairs के लिए हर सोमवार रात आठ बजे मेरी Mrunal's Monday free current affairs test series चलती है, तो उसको भी आप पार्टिसिपेट करें, फ्री में सब है, प्रैक्टिस होती रहे, लिंक सब डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। इसके अलावा बड़ी टेस्ट सीरीज़ वो होने वाली है U C S Unacademy civil service championship कि जिसमें करीब चालीस करोड़ के ये सब लैपटॉप, मोबाइल्स, स्कॉलरशिप वो सब मिलेंगे। और जिनका बहुत बड़ा नंबर आएगा टॉप फाइव रैंक, उनको IAS ऑफिसर के साथ भी मिलने का, इंटरेक्ट करने का मौका मिले, ऐसी सब ये चीज़ें। और वो नवंबर तेरह को सुबह ग्यारह बजे टेस्ट होने वाली है, उसमें भी आप पार्टिसिपेट करिए और इन चीज़ों का फ़ायदा उठाइए। वो भी नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अब इसके अलावा फिर प्लेसेस इन न्यूज़ है, वो सब तो आप देख लेना, इजिप्ट, उज़्बेकिस्तान, खास तो नक्शा देखते वक्त क्या ध्यान रखना चाहिए, पड़ोसी देश कौन से हैं, ये कौन सा नदी समंदर जाता है वगैरह। खैर अब इसी पीडीएफ फाइल के नीचे हमने कुछ प्रैक्टिस भी क्वेश्चंस दिए हैं, जल्दी जल्दी वो मैं कुछ सॉल्व कर दूं ताकि वापस रिवीजन हो जाए जो हमने ये आधा पौना घंटा पढ़ा।
अब्राहम अकॉर्ड्स क्या थे? तो यूएई इसराइल बहरीन के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशन को नॉर्मलाइज करने के लिए थे। फिर क्रिस्पर क्या है? डीएनए एडिटिंग का टूल है, तो बायोटेक्नोलॉजी के साथ जुड़ी चीज़ें, एस्ट्रोनॉमी, अर्थ साइंस, Economy की नहीं है। टू प्लस टू रिलेशन हमारे किन के साथ हैं? तो मेरे ख्याल से इन सब के साथ हैं। फिर national logistic policy NLC NLP किसने बनाई है? तो जब कॉमर्स मिनिस्ट्री ने इसको बनाई है। फिर अन्नाभाऊ साठे और फिर ये वाला देखो, ग्लासनोस्ट एंड पेरिस्ट्रोइका वो किसके साथ जुड़े हैं? तो जवाब है मिखाइल गोर्बाचेव। वो उसकी जो भी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी वगैरह थी, अब आप कहेंगे ऐसा कौन UPSC में पूछने वाला है, बहुत पुराने पेपर हम देखें तो एक बार कि Reaganism and Thatcherism are associated with what, तो उनका फ्री मार्केट और स्टेट का रोल कम हो, कैपिटलिज्म हो, प्राइवेटाइजेशन हो, ऐसी सब के साथ वो है ऐसा, या तो IAS में या CDS एग्जाम में पूछा था। तो ऐसे कुछ बड़े इंटरनेशनल लीडर्स और उनकी जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी वगैरह है वो थोड़ी पता होनी चाहिए। और मेरे ख्याल से एनसीईआरटी में भी दिया है, क्या है वो पॉलिटिकल साइंस की इलेवन ट्वेल्व की किताब से पढ़ लेना। तो ये glasnost and perestroika it is associated with Mikhail Gorbachev. Odd ball हैं, कुछ बार ऐसे ऑड बॉल आ जाते हैं एग्जाम में। हैदराबाद लिबरेशन डे वो PDF में दिया है मैंने, शायद वो जल्दी जल्दी स्क्रॉल में पढ़ा है नहीं। वो ऑपरेशन पोलो हुआ था और हैदराबाद को लिबरेट किया था, तो सितंबर का ये खास दिन उसको मनाएंगे हैदराबाद लिबरेशन डे के रूप में, ऐसी वो चर्चा में थी। <clears throat> पीएम प्रणाम स्कीम क्या है? फर्टिलाइजर सब्सिडी कम करने के लिए। प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क किसका है? आरबीआई का है। स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन, कृतज्ञता हैकाथॉन, ऐसा कुछ सब चल रहा है, वो किसका है? तो स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन इसका है एजुकेशन मिनिस्ट्री का। दूसरा एग्रीकल्चर का है, वो आईसीएआर कर रही है। ऐसा भी छोटा छोटा PDF में दिया है, मैंने पढ़ा है नहीं, जल्दी से उड़ा दिया इसलिए। ये मैच द फॉलोइंग, ये साइक्लोन के अलग अलग नाम, फर्स्ट डार्क स्काई ऑब्जर्वेटरी लद्दाख में है, सीडीआरआई, ये भी जल्दी scroll down करने में वो हम देख नहीं पाए। ये जो coalition for disaster resilient infrastructure है, CDS, CDRI, उसका कुछ हेडक्वार्टर दिल्ली में बने और उसको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और लीगली इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन का उसको वो मिले डेजिग्नेशन उपाधि, ऐसा कुछ नया अग्रीमेंट हुआ है। लेट मी जस्ट एक minute, CDRI page 59 पर है, हम्म, वो दिया है देखिए। तो हेडक्वार्टर अग्रीमेंट इन दिल्ली, और इसे एक independent and international legal entity के रूप में ये डिजास्टर मैनेजमेंट की संस्था उसको वो उपाधि दी गई है। और ये मेरे ख्याल से होम मिनिस्टर के, होम मिनिस्ट्री के साथ टाइप करके ये लोग काम करते हैं। हाँ, तो एमसीक्यू में थोड़ा वो याद रखना।
उसके बाद हम वापस आए, हम लोग जो देख रहे थे, हम्म। और भी सब एमसीक्यू हैं ये सब, जैसे सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट किसने बनाया, ओके आईएलओ ने। ऐसा एक आध दो एक आध क्वेश्चन आ जाता है कुछ बार कि ये वाला इंटरनेशनल रिपोर्ट कौन सी संस्था ने बनाया, तो थोड़ा पता होना चाहिए। चीता री इंट्रोडक्शन, फिर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस के बारे में कौन सी ट्रीटी है, ब्रेटन वुड्स, क्योटो, नागोया, नहीं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, ये तो बाय हार्ट होना चाहिए भाई। तो ये भी और ऐसे और भी टेस्ट होते हैं, ये तो सैंपल, और इससे ज़्यादा एडवांस लेवल के भी क्वेश्चन, लेकिन वो सब यहाँ आपको डीमोटिवेट नहीं करना, इसलिए मैंने पूरे सारे क्वेश्चन की चर्चा नहीं की। बाकी Unacademy का कॉम्बैट, Mrunal के Current Affairs की टेस्ट सीरीज, वो सब फ्री में चलता है, उसको पार्टिसिपेट करिए, आपको और भी प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे। कुछ अंत में ये सब डेटा वगैरह दिया है, अगर आपको थोड़ा इधर उधर mains में कोट करना हो। खैर, तो ये था सितंबर का, अ, मंथली मैगजीन, जिसका डाउनलोड करने की लिंक ऊपर दी है। इंग्लिश वाला अपलोड हो गया है और हिंदी वाला शाम तक में अपलोड हो जाएगा। Take benefit of this and let's crack it.